हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है एक नई वैकेंसी के साथ और ये वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे रिलायंस ग्रुप की तरफ से। बम्पर भर्ती का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन अनाउंस किया गया है और यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस इन्होंने नहीं मांगा है। और ये आपका एक फुल टाइम परमानेंट जॉब की कैटेगरी में आता है, परमानेंट बेस पे काम करेंगे क्योंकि यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी या फिर कोई मीडिएटर आपको देखने को नहीं मिलेगा। फ्रेशर इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात की जाए कि कौन-कौन सी ब्रांच एलिजिबल है, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, पोजीशन क्या रहेगा, वो मैं आपको पहले बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, ताकि आप में से किसी भी बच्चे का टाइम वेस्ट ना हो। देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे आपकी जो ब्रांच एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, मैकेनिकल वाले यहाँ पे एलिजिबल है, इंस्ट्रूमेंटेशन वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, केमिकल ब्रांच वाले यहाँ पे एलिजिबल है। तो ये आपकी ब्रांच एलिजिबल रहेगी। उसके अलावा जो आपका पोजीशन रहेगा वो निकाला गया है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा, जीटी का प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा। और जीटी की जो सैलरी रहती है रिलायंस की, वो स्टार्टिंग सैलरी 6 लाख रुपए से लेके लगभग 9 लाख रुपए के बीच में ये सैलरी आपका डिपेंड करता है। इसमें आपका असेसमेंट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद फाइनली ज्वाइनिंग आपको मिलेगी। वो सारी चीज़ें हम आगे डिस्कस करेंगे। और आप में से सभी बच्चों को पता होगा कि जीटी के लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है, मतलब कि बी बी टेक वाले कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहे, डिप्लोमा कैंडिडेट इसको अप्लाई नहीं कर सकते, ओनली बी बी टेक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और आगे हम जानेंगे किसको अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, सैलरी कितना मिलेगा, जॉब लोकेशन क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखेगा बिना स्किप किए। और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है, इससे हमारा भी मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। और हमने यहाँ पे मात्र 900 प्लस लाइक का टारगेट रखा है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके जरूर से बता देना, इससे आपको फायदा मिलेगा। क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा जो आपने मुझको बता रखा है। बताना क्या है कि ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस होल्डर हो, और कौन से लोकेशन के अंदर अभी आप जॉब को सर्च कर रहे हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए, मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर नोटिफिकेशन का लिंक दे रखा है और अप्लाई लिंक भी दे रखा है। अगर आप नोटिफिकेशन वाले लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने डायरेक्टली यहाँ पे लिंक्डइन का पेज ओपन हो जाएगा। रिलायंस इंडस्ट्री ग्रुप यहाँ पे जो है उनका यहाँ पे जो उन्होंने पोस्ट डाला है लिंक्डइन पे वो ओपन हो जाएगा। तो आपके मोबाइल में अगर लिंक्डइन है तो लिंक्डइन के अंदर ओपन होगा, और अगर आपके मोबाइल में लिंक्डइन नहीं है, ब्राउज़र में यूज़ करते हैं, तो ये ब्राउज़र के अंदर ओपन हो जाएगा। इन्होंने यहाँ पे अपने ऑफिशियली लिंक्डइन अकाउंट के थ्रू ही पोस्ट आउट कर रखा है, तो आप खुद यहाँ पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे चार दिन पहले इन्होंने ये अपडेट दी है जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। पोजीशन आपका ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का रहेगा। जीटी का ये प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा। जीटी की सैलरी बहुत बढ़िया रहती है, लेकिन यहाँ पे आपको अच्छे से अप्लाई करना है और आपको यहाँ पे इन्होंने जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाएंगे वो एग्जाम को क्लियर करना पड़ेगा, इंटरव्यू आपको क्लियर करना पड़ेगा। सारी डिटेल में आगे जानेंगे। एंड यहाँ पे जो इसका लास्ट डेट रहेगा वो भी जानना जरूरी है। इन्होंने जो पोस्ट डाला है उसके अकॉर्डिंग लास्ट डेट मंडे पंद्रह अप्रैल का रहने वाला है। देखिए, बहुत सारी कंपनी अपडेट देती है, तो अगर आपको वो सारी अपडेट चाहिए तो आप हमको लिंक्डइन अकाउंट पे फॉलो करके रखिए, क्योंकि मैंने बहुत सारी कंपनी को फॉलो कर रखा है लिंक्डइन पे, बहुत सारे एचआर को फॉलो कर रखा है। तो मैं क्या करता हूँ कि जो भी वो जॉब अपडेट देते हैं तो उन सारी jobs अपडेट को मैं शेयर कर देता हूँ अपने लिंक्डइन अकाउंट के थ्रू। तो अगर आप हमको फॉलो करके रखेंगे तो आप डायरेक्टली उनसे कनेक्ट भी हो सकते हैं और डायरेक्टली उनको मैसेज भी कर सकते हैं। तो आप हमको फॉलो कर लेना। हमारी लिंक्डइन आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली फॉलो कर पाएंगे। बट आपके अकाउंट होना चाहिए लिंक्डइन पे और आपने वहाँ पे आईडी क्रिएट की होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फॉर मोर डिटेल विजिट करना पड़ेगा। ये जो लिंक दे रखा है इस लिंक पे क्लिक करके। बहुत सारे बच्चों को यही प्रॉब्लम रहती है कि सर अप्लाई लिंक का है। देखिए, नोटिफिकेशन के अंदर ही अप्लाई लिंक दे रखा है और जो नोटिफिकेशन मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ वो इनके ऑफिशियली लिंक्डइन का होता है या फिर ऑफिशियली वेबसाइट का होता है। सारे लिंक तो आपको ऑफिशियली मिलता है। बस आप वीडियो को पूरा देखते रहेंगे तब आपको प्रोसेस समझ में भी आता रहेगा। ये आपका जीटी 2024 यहाँ पे आपका रहेगा। Now hiring यहाँ पे इन्होंने हैशटैग और लगा रखे हैं। अब यहाँ पे इन्होंने क्यूआर कोड भी दे रखा है, तो आप इस कोड को स्कैन करते हुए भी अप्लाई कर सकते हैं। बट आपको टेंशन नहीं लेनी, आप क्यूआर कोड को स्कैन मत करिएगा। लेकिन यहाँ पे इन्होंने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी यहाँ पे दे रखा है, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है और यही लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा रखा है, जहां पे मैंने अप्लाई लिंक दिया है, हाईलाइट करके दिया है, तो आप उस, आपको आराम से अच्छे से दिख जाएगा। अब चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे ये टैब ओपन हो जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दे रखा है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग जीटी, ये आपका समर इंटर्नशिप प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है ना। सबसे पहले कंपनी आपको इंटर्नशिप कराएगी, ये आपकी इंटर्नशिप छः महीने की होगी।
छः महीने के दौरान आपकी परफॉर्मेंस को चेक किया जाएगा और अगर आप बढ़िया परफॉर्म करेंगे तो आपको ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का प्रोग्राम मिलेगा, मतलब कि जीटी की पोजीशन आपको दी जाएगी। जैसे ही आपकी ग्रेजुएशन खत्म होगी तो आपको जीटी का पोजीशन यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसको अप्लाई कौन कर सकते हैं उसके बारे में हम डिटेल से जान लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि दो दिन बाकी हैं और कितने बच्चों ने अप्लाई किया है। तो आप देख सकते हैं पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ बच्चों ने अभी तक अप्लाई कर दी है। आप भी अप्लाई कर दीजिए अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जाने तो यहाँ पे 2025 के अंदर जो कैंडिडेट यहाँ पे पास आउट होने वाले हैं उनके लिए ये आपका प्रोग्राम रहेगा। स्टार्टिंग में इंटर्नशिप करवाएंगे आपको छः महीने की, उसके बाद आपको यहाँ पे जॉब भी मिलने वाली है। तो एक बढ़िया इनिशिएटिव इन्होंने उठाया है, जॉब भी आपको मिलेगी और अगर आप इंटर्नशिप में बढ़िया परफॉर्म करेंगे तो आपको जॉब तो हंड्रेड परसेंट कंपनी आपको देने ही वाली है। और यहाँ पे एलिजिबल कंट्री यहाँ पे इंडिया है, तो इंडिया के नागरिक इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी थोड़ा हम जानते हैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में कि इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या रहेगा, ध्यानपूर्वक देखते रहिए। सबसे पहली बात यहाँ पे अभी लाइव है और यहाँ पे स्टार्टिंग डेट आप देख सकते हैं कि 9 अप्रैल को स्टार्ट हो चुका है, 15 अप्रैल का लास्ट डेट है। आपको जो समय मिला है छः दिन का समय मिला है, ज़्यादा दिन का समय नहीं मिला। तो यहाँ पे लगभग छः सात दिन का समय है आपके पास। अभी तो आपके पास दो तीन दिन का समय है। पंद्रह अप्रैल के बाद ये फॉर्म यहाँ से क्लोज्ड हो जाएगा, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपका कोई जान पहचान वाला है, कोई भाई बहन है, कोई दोस्त है, कुछ भी है, उनको वीडियो सजेस्ट कर दीजिएगा जिसको आप जानते हैं, जिनका पास आउट ईयर 2025 का है। रिलायंस कोई छोटी कंपनी नहीं है और इसके अंदर रिलायंस ग्रुप के अंदर बहुत सारी कंपनी है जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। साथ ही साथ यहाँ पे इसका जो रजिस्ट्रेशन का रहेगा टाइमिंग वो इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। स्क्रीनिंग जो आपकी रहेगी 16 अप्रैल से लेके आपका 18 अप्रैल के बीच में हो जाएगा। मतलब कि जो आपका टेस्ट देना पड़ेगा वो आपको 16 अप्रैल से लेके 18 अप्रैल के बीच में होगा। असेसमेंट के अंदर क्या रहेगा, जो भी असेसमेंट के अंदर स्टूडेंट शॉर्टलिस्टेड रहेंगे उनको अनाउंस कर दिया जाएगा, उनका अनाउंसमेंट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन जो रहेगा उन कैंडिडेट को अपडेट कर दिया जाएगा, जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको अपडेट कर दिया जाएगा। डिटेल यहाँ पे देख लेते हैं कि रिलायंस के अंदर कौन-कौन सी यहाँ पे कंपनीज आती है। रिलायंस की मैन्युफैक्चरिंग प्लांट आता है रिलायंस का। उसके अलावा यहाँ पे बात की जाए, यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जो आपका जामनगर के अंदर है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे हजीरा के अंदर है, दहेज के अंदर है, उसके अलावा वडोदरा गुजरात में है और भी बहुत सारी लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। आउट ऑफ इंडिया के अंदर भी प्लांट है। तो यहाँ पे आर एन डी इसका डिपार्टमेंट भी रहता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, उसके अंदर भी आपको इंटर्नशिप करा सकते हैं। उसके अलावा रिलायंस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ग्रुप है, उसके अंदर भी आपको इंटर्नशिप करा सकते हैं। एंड यहाँ पे पेट्रोकेमिकल प्लांट है, क्योंकि यहाँ पे केमिकल ब्रांच एलिजिबल है ना, तो पेट्रोकेमिकल प्लांट भी इनका है रिलायंस का।
उसके अलावा यहाँ पे प्रोक्योरमेंट एंड आपका कॉन्ट्रैक्टिंग का भी यहाँ पे आपको इंटर्नशिप करवा सकते हैं। और जो ग्रीन सेक्टर है रिलायंस न्यू एनर्जी जो भी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, उसके अंदर भी आपको इंटर्नशिप करा सकते हैं। इस सेक्टर के अंदर बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहती है रिलायंस न्यू एनर्जी के अंदर और काफ़ी बच्चे सिलेक्शन भी करवा चुके हैं। जब जो अभी जीटी का आया था और डीटी का आया था 2024 के अंदर, उसका रिजल्ट भी मैंने शेयर किया है। हमारे रिजल्ट वाले सेक्शन में जाके देखेंगे, जो naukari wala चैनल के थ्रू बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, उन सभी का रिजल्ट आप देख सकते हैं। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब यहाँ पे आपको कहीं पे भी पैन इंडिया जो सिलेक्टेड यहाँ पे रहेंगे, कहीं पे भी आपको पैन इंडिया के अंदर आपका जो इंटर्नशिप है वो आपको करवा दिया जाएगा। एंड यहाँ पे थर्ड ईयर के स्टूडेंट एलिजिबल है। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बी बी टेक के अंदर आपके साठ परसेंट अभी होने चाहिए, मतलब कि आपके टेंथ में, उसके बाद ट्वेल्थ में, डिप्लोमा में अगर आपने कर रखा है और सिक्स सेमेस्टर तक आपके सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए, बैकलॉग आपकी नहीं होनी चाहिए। एंड यहाँ पे आपको पर मंथ तीस हज़ार रुपये मिलेगा, जो कि इन्होंने मेंशन भी कर रखा है। तीस हज़ार रुपये से लेके जो नॉन आईआईटी से है उनको तीस हज़ार रुपये मिलेगा। मतलब कि अगर आपने कोई प्राइवेट कॉलेज से कर रखा है या फिर कहीं से कर रखा है तो आपको तीस हज़ार रुपये मिलेगा। और अगर आप आईआईटी से पास आउट हुए, हुए हैं तो आपको चालीस हज़ार रुपये मिलेगा। हेल्प डेस्क के और टेक्निकल सपोर्ट की ईमेल आईडी दे रखी है और, और आप इनका सर्कुलर भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में अगर हम जानें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि what is the last date, जो कि आपको पता है, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। अब इन्होंने मेंशन कर रखा है कि I am master and dual degree student, क्या मैं एलिजिबल हूँ? नहीं, आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते जिन्होंने मास्टर डिग्री कर रखा है। उसके अलावा आपके अगर सी जी पी ए five point nine seven है तो क्या आप एलिजिबल हैं? बिल्कुल आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा यहाँ पे सारे डाउट है वो आपके डाउट के क्लियर कर रखा है, यहाँ पे आप इसको पढ़ लेना। और इसके सर्कुलर जो नोटिस है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ये आपका अप्लाई का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर देना। अप्लाई करने का कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, खुद ही इसको अप्लाई कर दीजिएगा, ईमेल आईडी डालिएगा, सारे डॉक्यूमेंट जो बोलेंगे वो सारी डिटेल फिल करनी है, फाइनली सबमिट करना है, इतना सा काम ये रहेगा। बाकी ये सारे लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, इससे आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।